हाय गाइस, तो फिर से हम आ चुके हैं बहुत सारी Off Campus जॉब opportunities के साथ, और ये सारी जॉब अपॉर्चुनिटी की लिंक आपको Video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो बिल्कुल टाइम वेस्ट मत करिए, आप वहाँ पे जाइए, वहाँ से अप्लाई करिए। और इसकी डिटेलिंग मैं इस Video में दे दे रहा हूँ कि क्या क्या कैसे करना है। तो बिल्कुल टाइम नहीं वेस्ट करते हुए डायरेक्ट चलते हैं जॉब लिंक पे। तो फिर यहाँ से स्टार्ट करते हैं। We are starting out from Salesforce. तो Salesforce हायर कर रही है associate member of technical staff, और बेसिकली ये है इसकी अप्लाई लिंक। आप यहाँ से आके डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हैं और ये लिंक भी आपको Video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और 2021 FTE software engineer and the location will be Hyderabad, Bangalore, India. Eligibility criteria देख सकते हैं। बेसिकली ये 2021 वालों के लिए है। BE BTech graduating in 2021 in computer science, electrical, electronics और equivalent discipline with specialization in computer science. जहाँ क्राइटेरिया क्या सेट कर रखा है इन्होंने कि सेवन सी जी पी होना चाहिए विद नो बैकलॉग। ठीक है, आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। ये अच्छी जॉब अपॉर्चुनिटी है Salesforce की तरफ से। आते हैं अपनी अगली जॉब अपॉर्चुनिटी की तरफ, जो कि आती है Thinkitive की तरफ से। तो Thinkitive आपको ट्रेनिंग सॉफ्टवेयर इंजीनियर पोजीशन के लिए हायर कर रही है और फुल टाइम ये रोल है। और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है कि 2019, 2020 एंड 2021 पास आउट के लिए, जो कि BE, BTech, ME, MTech in computer science and IT apply कर सकते हैं, MCA वाले भी। और कुछ खास मांगा नहीं है, बस खाली आपकी कम्युनिकेशन और इंटरपर्सनल स्किल ठीक ठाक होनी चाहिए, ऊप्स और डेटा स्ट्रक्चर की आपको थोड़ी बहुत ज्ञान होनी चाहिए, और H T M L, C S S, JavaScript के बेसिक तो सारी चीज़ें तो आप कर ही रखे होंगे, ये तो फिर बेसिक ही है। And database and basic networking, ये सारी चीज़ें ऐसे दे रखी हैं और काफ़ी आसान होगा मेरे हिसाब से। प्लीज़ इसको अप्लाई करिए आप लोग। और ये अप्लाई नाउ यहाँ पे है और ये इसकी भी लिंक आपको Video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी Thinkitive की। Now we are moving on to our next job opportunities that is coming out from Verloop. तो Verloop data analyst intern position के लिए बेसिकली हायर कर रही है और लोकेशन होगा बेंगलोर, और आप यहाँ से आके डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हैं। ये भी लिंक आपको Video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। रोल यहाँ पे क्या होगा कि डेटा एनालिस्ट का रोल होगा और छः मंथ की इंटर्नशिप होगी जो कि फुल टाइम में फिर कन्वर्ट हो जाएगी। और स्किल कुछ खास मांगा नहीं है, product mindset, hacker mindset, coding, SQL and no SQL ability, ये सारी चीज़ें हैं। क्वालिफिकेशन आप यहाँ से देख लीजिए और यहाँ से आके डायरेक्टली अप्लाई कर लीजिए। अब हम लोग जो मास हायरिंग वाली कंपनी की तरफ मूव कर रहे हैं, that is for Hexaware. अब Hexaware देखिए कई जॉब रोल के लिए हायर कर रही है बेसिकली। एक तो वो फोर एल पी ए के लिए ले रही है कुछ कॉलेजों के लिए, और कुछ कॉलेज के लिए सिक्स एल पी ए पे ले रही है। तो ये आप चेक कर सकते हैं कि आपका कॉलेज एलिजिबल है भी कि नहीं है सिक्स एल पी ए वाले के लिए। वैसे आप यहाँ अप्लाई कर सकते हैं, फोर एल पी ए के लिए ये ले रही है और स्टाइपेंड आपको पंद्रह हज़ार रुपया देगी छः महीने, उसके बाद ये सी टी सी में चेंज हो जाएगा।
सुपर सेट के थ्रू आप आके यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। इसकी भी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और बहुत अच्छी जॉब अपॉर्चुनिटी है, प्लीज़ इसको ट्राई ज़रूर करें Hexaware. एंड इसकी कुछ डिटेलिंग आपको मैं दे देता हूँ। बेसिकली ये कह क्या रहा है, what we are looking for, ये अपने मतलब की चीज़ है कि कम्युनिकेशन स्किल ठीक ठाक होनी चाहिए, आप टीम प्लेयर होने चाहिए, high level of energy, right attitude and सारी फालतू की बातें हैं। और जॉब डिस्क्रिप्शन जरूर पढ़िए, जॉब अप्लाई करने से पहले डिस्क्रिप्शन पढ़िए और देखिए कि ये क्या मांग रहे हैं। और who can apply, so B E, B tech, M E, M tech, M C A not eligible, passing year 2022। तो 2022 batch वाले अप्लाई कर सकते हैं जो कि C S C, I T, E C E, triple E, T C, E I N I C E branch से हो। कट ऑफ इन्होंने कुछ ज़्यादा नहीं रखा है, 60% या फिर 6 सी जी पी ए हो, टेन ट्वेल्थ एंड यू जी पी जी में, और बैकलॉग ना हो, एरियर कुछ भी ना हो, तो आप ये अप्लाई कर सकते हैं। और बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, सुपर सेट के थ्रू आप जाके डायरेक्टली इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो ये, ये है इसकी 6 lakh वाली लिंक। तो कुछ कॉलेज एलिजिबल हैं, जैसे मेरा कॉलेज देखिए, you are not eligible for this job, scroll down to see why. तो यहाँ पे ये मेरे कॉलेज को नॉट एलिजिबल बचा, बता रहा है, this job profile is not open for your college. तो कुछ कॉलेजों के लिए ये नहीं ओपन है, कुछ कॉलेजों के लिए ओपन है। आप सुपर सेट पे लॉगिन करके चेक कर सकते हैं। अगर ये 6 lakh वाली नहीं ओपन है तो आप ये 4 lakh वाली में अप्लाई कर ही सकते हैं, और अगर ये ओपन है तो आप दोनों में अप्लाई करिए। और सारी जॉब लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। Once again thank you for watching. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। कोई भी डाउट हो तो कमेंट करें।